मेरे प्यारे बच्चों नमस्कार। तो शुरू करते हैं आज क्लास, और आज क्लास में प्रश्न 6.5 के उदाहरण हल करवाएँगे। प्रश्न 6.5 तो कंप्लीट करवा चुके हैं, अगर आप लोगों ने कंप्लीट नहीं की है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, कंप्लीट कर लेना। तो प्रश्न 6.5 के उदाहरण हल करने से पहले अगर आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले सभी स्टूडेंट इस वीडियो को लाइक कर दें। अगर नए स्टूडेंट हो, चैनल से जुड़ना चाहते हो तो चैनल को Subscribe कर लें। चैनल को Subscribe करने के साथ साथ तो बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि उसमें आपका ही फायदा है। जब भी हम वीडियो को अपलोड करेंगे तो यूट्यूब द्वारा नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। अगर पुराने स्टूडेंट हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फ्रेंड सर्किल में। तो स्टार्ट कर देते हैं आज क्लास। आपको दिख रहा होगा उदाहरण 26 यहाँ पर बताया गया है एफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर, आगे लिखा है x belongs to R, R का मतलब है वास्तविक संख्याओं से, आगे लिखा है से प्रदत्त फलन एफ के उच्चतम और निम्नतम मान यदि कोई हो तो ज्ञात कीजिए। तो उदाहरण 26 को हल करने से पहले हमने आपको बेसिक में बताया था कि कुल चार प्रकार के प्रश्नों का हल है प्रश्नावली 6.5 में। तो ये उदाहरण जो 26 है पहले प्रकार का है, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं प्रकार पहला। तो आपको पता है पहले प्रकार का चाहे उदाहरण हो चाहे प्रश्न हो तो दो बार अपकलन होता है। तो यहाँ पर भी आपको दो बार अपकलन करना है। और फिर आपको ये भी पता है प्रथम, प्रथम अपकलन जो करते हैं कोटि का, उसकी जो आंसर शीट है वहां से एक्स का मान निकलता है, और द्वितीय कोटि के अपकलन की जो आंसर शीट होती है वहां पर चेक होता है कि फलन उच्चतम है या निम्नतम है। उसके बाद ही आप उच्चतम मान और निम्नतम मान ज्ञात कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको क्या लिखना है, फलन ही लिखना है। आपको ये भी पता है कि प्रश्न जब 6.5 हमने प्रश्नों को हल करवाया था, हमने ये भी बताया था आपको कि फलन ही आपको प्रश्न मिलेगा। तो यहाँ पर उदाहरण 26 है तो फलन ही आपको यहाँ पर भी मिलेगा। तो इसका हल आप लोग देखो, यहाँ पर हम लिख देते हैं उदाहरण 26 का हल। सबसे पहले आपको क्या लिखना है, फलन लिखना है। तो दिया गया फलन एफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर, ठीक है, दो बार आपको अपकलन करना है। तो यहाँ पर देखो अपकलन कर रहे हैं एफ डैश एक्स बराबर एक्स स्क्वायर का अपकलन क्या होगा, टू एक्स होगा। फिर एक बार और अपकलन करो, क्योंकि पहले प्रकार में दो बार अपकलन होता है, ये बात आपको पता है। तो दोबारा जब अपकलन करेंगे टू ऐसे ही रहेगा, एक्स का वन होता है, तो डायरेक्ट आपको टू ही लिख लेना है। अब आपको एक्स का मान निकालना है। आपको ये भी पता है यहाँ से एक्स का मान निकलेगा, प्रथम कोटि की जो अपकलन की आंसर शीट होती है वहां से निकलता है, उसके लिए एक लाइन लिखना पड़ती है। तो यहाँ पर आपको लिखना पड़ेगा एफ एक्स के उच्चतम या निम्नतम मान के लिए। तो देख लेते हैं उदाहरण 26 में क्या लिखा है, उच्चिष्ट लिखा है कि निम्निष्ट लिखा है। जो लिखा होता है वही यहाँ पर लिखना पड़ता है। तो उदाहरण 26 में उच्चतम और निम्नतम लिखा है, तो आपको यही यहाँ पे लिखना है एफ एक्स के उच्चतम या निम्नतम मान के लिए। इसके बाद आपको ये भी पता है एफ डैश एक्स बराबर जीरो करना पड़ता है। अब एफ डैश एक्स की आंसर शीट दो कितनी है, टू एक्स है, रख लेना यहाँ पे बराबर जीरो, तो एक्स का मान निकलेगा जीरो अपॉन टू, तो क्या निकला जीरो, क्योंकि जीरो अगर अंश में है, नीचे कुछ भी संख्या आपको मिल जाए, चाहे नेगेटिव मिल जाए चाहे पॉजिटिव मिल जाए, तो आंसर शीट जीरो ही आती है। एक्स का मान पता चल गया। अब ये एक्स का मान जब पता चला है, आपको यहाँ पर चेक करना है एक्स का मान। यहाँ पर अगर जो द्वितीय कोटि के अवकलन की जो आंसर शीट है अगर जीरो से ग्रेटर आती है तो फलन उच्चतम होगा, और जीरो से छोटी आती है तो फलन, अ, उच्चतम होगा, और जीरो से बड़ी आती है तो निम्नतम होगा फलन। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं एक्स बराबर जीरो पर, ठीक है। अब आपको चेक करना है यहाँ पर एफ डबल डैश एक्स है ना, एक्स के स्थान पे जीरो रखो, यहाँ पर एक्स कहीं दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, तो आपको टू ही लिख देना है। अगर यहाँ पर एक्स होता तो हम रखते हैं जीरो, है ही नहीं। अब आप बताओ ये जो आंसर शीट आई है एफ डबल डैश की जीरो से ग्रेटर आई है कि लेस आई है, जीरो से ग्रेटर आई है, तो आपको पता है कि अगर जीरो से ग्रेटर आई है तो फलन क्या होगा, निम्नतम होगा, ठीक है। तो आप लोग इतना नोट करो, इससे आगे जो है हम लिखते हैं एक्स बराबर जीरो पर एफ एक्स निम्नतम है, तो इसको हम रफ कर देते हैं। अब इसके आगे आपको लिखना पड़ेगा एक्स बराबर जीरो पर एफ एक्स निम्नतम है। तो ये तो पता चल गया कि फलन निम्नतम है। अब आपको निम्नतम मान ज्ञात कर लेना है। जो एक्स का मान निकला है ना जीरो, आपको फलन में रख देना है, जो प्रश्न में दिया गया है फलन उसमें रख देना है, तो निम्नतम मान ज्ञात हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा निम्नतम मान। तो देखो क्या दिया है यहाँ पे, एफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर, जहां जहां एक्स है कितना रख देना है जीरो, तो जीरो का स्क्वायर क्या होता है, जीरो ही होता है। तो ये जो निम्नतम मान आया है एक्स बराबर जीरो पर आया है, ठीक है, ये आप लोग नोट कर लो, ठीक है। निम्नतम मान ही ज्ञात हुआ है, उच्चतम मान नहीं ज्ञात होगा क्योंकि एक्स का मान एक निकला है। अगर एक्स के मान दो निकलते हैं, जैसे एक्स बराबर जीरो पर फलन क्या पता चला, निम्नतम पता चला। अगर दूसरा मान होता तो हम हंड्रेड परसेंट ये कहते हैं कि अगर पहले मान पर फलन निम्नतम आया है तो दूसरे मान पर उच्चतम जरूर आता है, लेकिन एक्स का मान एक ही निकला है, या तो फलन निम्नतम होगा या उच्चतम होगा। तो हमें पता चल गया था जीरो से ग्रेटर आंसर शीट आई है तो फलन निम्नतम होगा। तो जब निम्नतम होगा निम्नतम मान निकलेगा, उच्चतम नहीं निकलेगा। इतना आप लोग नोट कर लो, हो गया ये, ठीक है। अब उदाहरण सत्ताईस को हल करवाएंगे, इसको हम रफ कर देते हैं।
यहाँ पर हम नंबर चेंज कर देते हैं। अब देखो उदाहरण 27 पहले पढ़ेंगे फिर पता करेंगे कौन से प्रकार का उदाहरण है, क्योंकि प्रकार की जानकारी होना चाहिए, क्योंकि आपको पता है पहले प्रकार में दो बार अवकलन होता है और दूसरे प्रकार में क्या होता है, अवकलन नहीं होता है एक बार भी। तीसरे और चौथे प्रकार में एक एक बार अवकलन होता है। अगर ये इसकी जानकारी नहीं है तो बेसिक पढ़ा चुके हैं प्रश्न 6.5 का, देख लेना पता चल जाएगा। कुल चार प्रकार के प्रश्नों का हल है, प्रश्न 6.5 की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो उदाहरण 27 में कहा गया एफ एक्स बराबर मोड एक्स, तो मापांक मिला है, तो आपको पता है दूसरे प्रकार का ये उदाहरण 27 है, तो यहाँ पे लिख देते हैं, ठीक है। दूसरे प्रकार में क्या होता है, अवकलन नहीं होता है, हम आपको बताएँगे। आगे लिखा है एक्स बिलोंग्स टू आर द्वारा प्रदत्त फलन एफ के उच्चतम और निम्नतम मान यदि कोई हो तो ज्ञात कीजिए। यहाँ पर उच्चतम और निम्नतम मान पूछ रहा है, यदि कोई हो तो ज्ञात कीजिए। तो मापांक है, सबसे पहले आपको फलन लिखना है, तो यहाँ पे लिखो फलन, चाहे प्रश्न हो, प्रश्न 6.5 का, चाहे उदाहरण हो, आपको फलन ही लिखना है पूरी प्रश्नावली में। तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा दिया गया फलन एफ एक्स बराबर क्या है, यहाँ पे मॉड एक्स है, ठीक है। अब आपको पता है मापांक वाले प्रश्न <clears throat> या सिंगल साइन या सिंगल कॉस वाले फलन, उसमें क्या होता है, अवकलन नहीं होता है। और मापांक वाले में हमने बताया था ये जो शर्त होती है ऐसे करके आपको लिखना है, ठीक है। ये अपने पास से आपको लिखना है। मापांक हमेशा धनात्मक मान देता है, या तो जीरो देगा या जीरो से बड़ा देगा, ठीक है। अब आपको प्रश्न से मैच करना है, जैसे ये तो अपने पास से लिखा, अब प्रश्न भी वही सेम टू सेम फंस गया, तो क्या करना है, प्रश्न 6.5 का प्रश्न दो देख लेना, वहां पर मापांक वाले किए थे, तो यहाँ पे डायरेक्ट फंस गया, आपको पता है इसके बराबर क्या है, एफ एक्स है, तो आपको लिख देना f x greater than equal zero. इसका मतलब है एफ एक्स का मान जीरो या जीरो से बड़ा, मतलब जीरो होगा या वन होगा या दो होगा, आगे ऐसे तीन चार पाँच डॉट डॉट डॉट। अब यहाँ से आपको देख लेना है निम्नतम मान और उच्चतम मान। सबसे यहाँ पर जीरो आपको छोटा दिख रहा है, तो सबसे छोटा क्या बोलते हैं, निम्नतम, और सबसे बड़ा यहाँ पर है ही नहीं, तो उच्चतम मान परिभाषित नहीं है, तो निम्नतम तो पता है, सबसे छोटी संख्या आपको दिख रही है जीरो, तो इसीलिए निम्नतम मान यहाँ पे लिख देना है, निम्नतम मान बराबर जीरो, ठीक है। और उच्चतम तो यहाँ पर है ही नहीं, क्योंकि परिभाषित नहीं है। आपको दिख रहा होगा जीरो के जीरो से बड़ा वन, वन से बड़ा दो, दो से बड़ा तीन, तीन से बड़ा चार, ऐसे पता ही नहीं चल रहा है सबसे बड़ा कौन सी संख्या है इसमें है, तो इसीलिए उच्चतम मान क्या है, अस्तित्व नहीं है या परिभाषित नहीं है, तो यहाँ पे लिख देना है उच्चतम मान अस्तित्व नहीं है, निकाल नहीं सकते हो।
इसको नोट कर लो, ये कंप्लीट हो गया, ठीक है। उदाहरण 28 की बात करेंगे, इसको भी हम रफ कर देते हैं। ये प्रकार प्रश्न हो चाहे उदाहरण, पहले पढ़ना है और चेक करना है कि कौन से प्रकार का, उसके बाद ही आप हल करना है, ठीक है। इसको हम रफ कर देते हैं, फिर उदाहरण 28 हल करवाएँगे। तो यहाँ पे 27 है ना, इसको हम चेंज कर देते हैं, 28 कर देते हैं। तो उदाहरण 28 हल करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करो। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल भी सब्सक्राइब कर लिया करो और बेल आइकन जरूर प्रेस किया करो, क्यों उसमें आपका ही फायदा है। जब भी हम वीडियो को अपलोड करेंगे तो यूट्यूब द्वारा नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। इसके पैसे नहीं पड़ते हैं, फ्री में लाइक होता है, फ्री में सब्सक्राइब होता है, ठीक है, बेल आइकन भी फ्री में होता है, तो इसलिए कोई पैसे तो पड़ते नहीं है। लाइक एक कर दिया करो, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, इसमें आपका ही फायदा है। हम तो आपको पढ़ा रहे हैं, उदाहरण 26 लगवा चुके हैं, उदाहरण 28 लगवा लगवा चुके हैं, नहीं 27 लगवा चुके हैं, उदाहरण 28 लगवाएँगे। तो जय महाकाल, जल्दी लग जा सवाल, नहीं तो पेपर में हो जाएगा बवाल। बवाल नहीं करना है, करना है आपको, हम ए टू जेड आप लोगों को हल करवा देंगे, चाहे प्रश्न 6.5 के प्रश्न की बात हो, चाहे उदाहरण की बात हो, ए टू जेड हर एक क्वेश्चन आपको हम हल करवा देंगे, ठीक है। तो उदाहरण 28 हम पढ़ लेते हैं, फिर उसके बाद ये पता करेंगे कौन से प्रकार का है। तो यहाँ पे लिखा है एफ एक्स बराबर x comma x belongs to zero comma one. आगे लिखा है द्वारा प्रदत्त फलन के उच्चतम और निम्नतम मान यदि कोई हो तो ज्ञात कीजिए। तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पर उदाहरण 28 पहले प्रकार का है। <clears throat> अब पहले प्रकार का है तो आपको पता है दो बार अवकलन होता है, करो दो बार अवकलन। तो सबसे पहले आपको क्या लिखना है, फलन, ये तो आपको पता ही है क्या लिखा लिखा जाता है सबसे पहले। तो यहाँ पे लिख लेना है दिया गया फलन एफ एक्स बराबर लिखो। तो एफ एक्स बराबर वहां पे क्या दिया है, ए एक्स, और ये अंतराल दिया गया है जीरो कमा वन। जो भी एक्स का मान निकलेगा वो जीरो और वन के बीच में ही होना चाहिए, ये शर्त बता दी है, ठीक है। चलो अवकलन करो इसका, दो बार अवकलन करेंगे, एक्स का वन होता है, फिर एक बार अवकलन करो तो क्या होगा, जीरो, अचर पद का जीरो ही होता है। अब एक्स का मान यहाँ से निकालना है, प्रथम कोटि के अवकलन की जो आंसर शीट है वहीं से एक्स का मान निकलेगा। तो आपको एक लाइन लिखना पड़ेगी एफ एक्स के उच्चतम या निम्नतम मान के लिए। तो देख लेते हैं उदाहरण में उच्चतम लिखा है कि उच्चिष्ट लिखा है कि निम्नतम लिखा है या निम्निष्ट लिखा है। तो यहाँ पे उच्चतम और निम्नतम लिखा है, जो लिखा हो वही यहाँ पर लिखना है। एफ एक्स के उच्चतम या निम्नतम मान के लिए, इसे हम रफ कर देते हैं।
अब इसके बाद आपको करना क्या है, एफ डैश एक्स बराबर जीरो लिखना है, ठीक है। अब आपको एफ डैश एक्स का मान रखना है, यहाँ पर एक्स नहीं है तो यहाँ पर आंसर शीट में एक्स नहीं है तो एक्स का मान नहीं निकलेगा, तो यहाँ पे क्या लिख देना है, एक्स का मान परिभाषित नहीं है, तो यहाँ पे लिख दो एक्स का मान परिभाषित नहीं है। एक्स का मान क्यों परिभाषित नहीं है, क्योंकि आंसर शीट में एक्स नहीं है, अगर होता तभी एक्स का मान निकलता। जब एक्स का मान परिभाषित नहीं है तो चेक नहीं हो पाएगा, और अगर एक्स का मान मिल भी जाता तो आपको पता है इसकी आंसर शीट क्या है, जीरो है, और जीरो पर क्या होता है फलन, ना तो उच्चतम होगा और ना ही निम्नतम होगा। तो आपको लिख देना है यहाँ पर, अता करके लिख दो, एक्स बिलोंग्स टू जो अंतराल है यही लिखो इसमें, अतः अंतराल इतने में लिखो चाहे पर लिखो, तो में लिख देते हैं यहाँ पे, इतने में जो फलन है एफ एक्स ना तो उच्चतम है, ना तो उच्चतम है और ना ही निम्नतम है। नोट कर लो, ये कंप्लीट हो गया उदाहरण 28, इसको हम रफ कर देते हैं। अब उदाहरण 29 हल करवाएँगे। नोट करते रहा करो क्योंकि हम रफ करने के बाद में अगला उदाहरण हल करवाते हैं। यहाँ पर हम नंबर चेंज कर देते हैं, उदाहरण 29। अब उदाहरण 29 पढ़ेंगे। तो उदाहरण 29 में क्या लिखा है, एफ एक्स बराबर एक्स क्यूब माइनस का थ्री एक्स प्लस थ्री द्वारा, आगे लिखा है प्रदत्त फलन। प्रदत्त का मतलब होता है ए, लिख, लिखा हुआ प्रश्न में आपको मिलेगा, प्रदत्त का मतलब यही होता है लिख कर दिखाना। आगे लिखा है स्थानीय उच्चतम, यहाँ पर हिंदी आपको दिख रही होगी, स्थानीय उच्चतम, ठीक है, यही हिंदी हम यूज करेंगे जब इसका हल करवाएँगे। आगे लिखा है स्थानीय निम्नतम, हिंदी जरूर देख लेना है, वही हिंदी हम यूज करते हैं हल में। आगे लिखा है कि सभी बिंदुओं को ज्ञात कीजिए। यहाँ पर बिंदु का मतलब है यक्स के मान ज्ञात करना है, फलन स्थानीय उच्चतम होगा या फलन स्थानीय निम्नतम होगा, अलग-अलग आपको यक्स के मान निकालना है। स्थानीय उच्चतम के लिए अलग निकालना है और स्थानीय निम्नतम के लिए अलग निकालना है। यहाँ पर यक्स के मान बताना है क्योंकि लिखा है बिंदुओं को ज्ञात कीजिए, हमें निम्नतम मान उच्चतम मान नहीं निकालना है, केवल और केवल चेक करना है किस मान पर फलन स्थानीय उच्चतम है और किस मान पर स्थानीय निम्नतम है, वही बिंदु आपको ज्ञात करना है। तो इसका हल देखो, सबसे पहले क्या लिखना है आपको पता है, चाहे प्रश्न हो प्रश्नावली 6.5 का, चाहे उदाहरण हो, फलन ही लिखना पड़ता है सबसे पहले। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं दिया गया फलन, तो एफ एक्स बराबर आपको लिख लेना है यहाँ पे एक्स क्यूब माइनस का थ्री एक्स और प्लस का थ्री, ठीक है। अवकलन करो, दो बार अवकलन होता है क्योंकि ये जो है उदाहरण उनतीस पहले प्रकार का है। पहले प्रकार में क्या होता है, दो बार अवकलन होता है। करो अवकलन तो एफ डैश एक्स बराबर तीन आगे एक घात कम करो, ठीक है। यहाँ पर आ जाओ, थ्री एक्स का वन हो, होता है और अचर पद का जीरो, तो आपको इतना लिखना है माइनस का थ्री तक, ठीक है। फिर एक बार और अवकलन करो, एक्स के सापेक्ष ही आपको अवकलन करना है, घात आगे दो आगे तीन पहले से छः हो गया, और एक्स में एक घात कम करना है, दो में से एक घात कम कर ली तो एक बची, तो एक लिखो ना, ठीक है। अब तीन का क्या होगा, जीरो अचर पद का, तो इसे ना लिखो, ठीक है। अब आपको एक्स के मान निकालना है, एक लाइन लिखना पड़ेगी एफ एक्स के उच्चतम या निम्नतम मान के लिए। तो देख लेते हैं हिंदी क्या लिखी है, वही लिखना है, स्थानीय उच्चतम स्थानीय निम्नतम, यही आपको यहाँ पे लिखना है। एफ एक्स के स्थानीय उच्चतम या स्थानीय निम्नतम मान के लिए यहाँ से x का मान निकलता है। ये लाइन लिखना पड़ती है, इसका मतलब क्या होता है, इस लाइन का मतलब यही होता है कि एफ डैश एक्स बराबर जीरो करना है और एक्स का मान निकालना है। अब देखो एफ डैश एक्स की आंसर शीट में एक्स आपको दिख रहा है तो एक्स का मान निकलेगा, तो यहाँ पे लिख देते हैं थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री बराबर जीरो, तीन कॉमन ले लो तो एक्स स्क्वायर माइनस वन ही बचेगा ब्रैकेट में, तीन का भाग लगा दो और यहाँ पर A plus B into A minus B लगा लो, ठीक है, और तीन का भाग लगा दिया तो जीरो अपॉन थ्री, तो आपको पता है जीरो अपॉन थ्री क्या होता है, जीरो ही होता है। और यहाँ पर क्या लगा लिया, A square minus B square, A plus B into A minus B होता है, तो आपको ये भी पता हो, ठीक है। चाहो तो आप ये ना लगाओ, डायरेक्ट ऐसे लिख सकते हो। देखो कैसे, X square minus one equal zero, तो एक्स स्क्वायर बराबर वन, घात हटी रूट आएगा ना, ऐसे करके प्लस माइनस, चाहे ऐसे हल करो चाहे फार्मूला यूज करो, एक ही बात है, आपको एक्स के मान ही निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें एक्स के मान मिल गए, यहाँ से निकालेंगे प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, दो मान निकले हैं। अब चेक करना है एक्स बराबर माइनस वन पर और एक्स बराबर वन पर, फलन स्थानीय उच्चतम होगा कि स्थानीय निम्नतम होगा। तो यहाँ पर आपको ऐसे करके लिखना है, एक्स बराबर माइनस वन पर अब आंसर सीट में रखना है F, F double dash X में, यहीं से चेक होता ना, जहाँ जहाँ एक्स है कितना रखना है, माइनस वन रखना है। Six into minus one equal क्या हुआ, माइनस सिक्स। कहने मतलब है जीरो से छोटी आंसर शीट आई है, तो जीरो से छोटी आई है तो फलन क्या होगा, स्थानीय उच्चतम होगा। तो इसको हम रफ कर देते हैं। अब आपको लिखना है इसके आगे, लिखो x बराबर वन पर एफ एक्स स्थानीय, x बराबर वन पर एफ एक्स स्थानीय उच्चतम है। ठीक है, एक पार्ट तो लग गया यहाँ पर, यहाँ पर x बराबर वन बिंदु ज्ञात हो गया स्थानीय उच्चतम के लिए। लिखा भी है, देखो सभी बिंदुओं को ज्ञात कीजिए, तो एक तो पता चल गया। अब x बराबर माइनस वन पर स्थानीय उच्चतम आया है, तो x बराबर वन पर हंड्रेड परसेंट क्या आएगा, स्थानीय निम्नतम आएगा। ये उच्चिष्ट और निम्निष्ट में ट्रिक है कि अगर एक मान पर निम्नतम आया तो दूसरे पर उच्चतम आएगा, अगर एक मान पर उच्चतम आया तो दूसरे पर निम्नतम आएगा। ये उच्चिष्ट और निम्निष्ट में ट्रिक है, इसलिए ये भी ध्यान रखना है। अब देखो हम जो बोल रहे थे वो निकलेगा जरूर। X बराबर वन पर चेक करो तो एफ डबल डैश की जो आंसर सीट है उसमें रखो जहाँ जहाँ एक्स है, तो सिक्स एक्स था ना, तो वन रख दो, तो क्या निकला छः, ग्रेटर देन जीरो। तो जीरो से बड़ी आंसर शीट आई है तो आपको पता है कि स्थानीय निम्नतम होगा। यहाँ पे लिख देना है x बराबर वन पर, थोड़ा सा यहाँ से लिख रहे हैं, ठीक है, इम्प्लाई दैट x बराबर वन पर एफ एक्स स्थानीय निम्नतम है। इसको हम रफ कर देते हैं, ठीक है, इतना। तो यहाँ पर हमें पता चल गया दूसरा मान x बराबर वन, तो हमें बिंदु पता चल गया, ठीक है, नोट कर लो, ये कंप्लीट हो गया उदाहरण उनतीस। इतना आपको हल करना है, अगर पेपर में आ जाए जैसा हल कर रहे हैं वैसा ही आपको पेपर में भी हल करना है, ठीक है। अब इसको हम रफ कर देते हैं। उदाहरण तीस देखो, उनतीस हो गया कंप्लीट। उदाहरण तीस, यहाँ पर हम तीस लिख देते हैं। तीस देखो यहाँ पे क्या लिखा है, एफ एक्स बराबर टू एक्स क्यूब माइनस का सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस का सिक्स एक्स प्लस का फाइव। आगे लिखा है द्वारा फलन एफ के स्थानीय उच्चतम और स्थानीय निम्नतम बिंदु ज्ञात कीजिए। तो जैसा उनतीस लगाया है ना वैसे ही होगा तीस। तो पहले प्रकार का है ये उदाहरण तीस, दो बार अवकलन करना है। यहाँ पर भी एक्स के मान निकालना है, आपको निम्नतम या उच्चतम मान नहीं ज्ञात करना है, चेक करना है।
कि किस यक्स के मान पर स्थानीय उच्चतम होगा, किस यक्स के मान पर स्थानीय निम्नतम होगा, वही यहाँ पर बिंदु पूछे गए हैं। तो सबसे पहले आपको क्या लिखना है, दिया गया फलन लिखना है। एफ एक्स बराबर आपको यहाँ पे लिख लेना है, कितना है, two x cube minus six x square. तीसरा पद देखो प्लस का सिक्स एक्स प्लस का फाइव है, ठीक है, अवकलन करो इसका, तो एफ डैश एक्स बराबर छः एक्स स्क्वायर बारह एक्स प्लस का छः, एक्स का वन होगा, अचर पद का जीरो। तो इतना ना लिखो आप, इतना ही लिखो। एक बार और अवकलन करो, क्योंकि आपको पता ही है उदाहरण जो तीस है पहले प्रकार का है और पहले प्रकार में दो बार अवकलन होता है। करो फिर एक बार अवकलन, तो बारह एक्स माइनस का बारह, एक्स का वन होगा, अचर पद का जीरो होगा। तो आपको केवल और केवल इतना ही लिखना है। अब एक्स के मान यहाँ से निकालना है, प्रथम कोटि के जो अवकलन की आंसर शीट है वहाँ से एक्स का मान निकलेगा, तो एक लाइन तो लिखना पड़ेगी आपको। लिखो एक्स का मान निकालने के लिए एफ एक्स के, अब हिंदी देख लो उदाहरण में क्या है, जो हिंदी है वही लिखना है। यहाँ पे लिखा है स्थानीय उच्चतम स्थानीय निम्नतम, तो यही लिखना है आपको यहाँ पे एफ एक्स के स्थानीय उच्चतम या स्थानीय निम्नतम मान के लिए। इसका यही मतलब है कि एफ डैश एक्स बराबर जीरो आपको लिखना है। अब एफ डैश एक्स बराबर जीरो लिख लिया है, अब आपको इसकी आंसर शीट भी लिखना है यहाँ पे। सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस का ट्वेल्व एक्स प्लस का six equal zero, six common ले लो तो एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स प्लस का वन इक्वल जीरो, छः का भाग लगा दो तो एक्स स्क्वायर माइनस का two x plus one zero के बटे कितना आएगा, छः आएगा। तो डायरेक्ट लिख लो ना यहाँ पे छः मतलब जीरो। अब ये आपको दिख रहा है एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर है, A square plus B square minus two A B, ठीक है। अगर आप लोगों ने होल स्क्वायर नहीं लिखा तो गुणनखंड करो, तो गुणनखंड करने पर दो ब्रैकेट आएंगे, x minus one into x minus one, चाहे गुणनखंड कर लो चाहे डायरेक्ट लिख लो, ए माइनस बी का होल स्क्वायर एक ही बात है। नहीं समझ में आ रहा, जैसे हम इस तरफ आपको बता देते हैं कैसे गुणनखंड कर रहे हैं। देखो एक्स स्क्वायर एक एकन एक, तो माइनस का एक्स माइनस का एक्स और प्लस का वन बराबर जीरो, तो यहाँ से यहाँ से दो दो पद ले लो, एक्स कॉमन ले लिया तो x minus one minus one ले लो, तो एक्स माइनस वन बराबर जीरो। अब एक्स माइनस वन कॉमन मिला ना, यहाँ से बचा एक्स माइनस वन, देखो तो मिलेगा उतना ही, चाहे आप गुणनखंड कर लो चाहे होल स्क्वायर कर लो, ठीक है। तो यहाँ से अगर देखा जाए एक्स बराबर वन का वन मिला, तो एक जैसे आपको पता है एक ही बार लिखा जाता है। तो यहाँ से देखो घात हटी रूट चढ़ेगा, तो रूट जीरो का मान कितना होता है, जीरो। तो यहाँ पे डायरेक्ट आपको जीरो लिख देना है। तो एक्स बराबर कितना मिला, वन। चाहे ऐसे निकालो चाहे वैसे निकालो। तो इसको हम रफ कर देते हैं, ये तो समझाने के लिए बताया था, ठीक है। तो एक्स का मान हमें एक ही मिला है, और आपको पता है जब एक्स का मान एक मिला है तो या तो उच्चतम होगा या निम्नतम होगा, चेक करना है। आगे देखो इसको हम रफ कर देते हैं, ठीक है। अब आपको लिखना है एक्स बराबर वन पर रखो, कहाँ पे रखोगे, द्वितीय कोटि के जो अवकलन की आंसर शीट है वहीं पे रखना है, वहीं से चेक होगा। यहाँ पे रखो, जहां जहां एक्स है वन आपको लिखना है, ठीक है। तो बारह माइनस का बारह क्या हुआ, जीरो हुआ, ठीक है। तो कितना मिला हमें, बारह माइनस का बारह, आंसर शीट हमें जीरो मिली है। तो आपको पता है कि जीरो पर क्या होता है, ना ही उच्चतम होगा ना ही निम्नतम होगा। तो लिख देना यहाँ पे, इसको हम रफ कर देते हैं। इसके आगे आपको एक लाइन लिखना है, एक्स बराबर वन पर एफ एक्स जो है ना तो उच्चतम होगा और ना ही निम्नतम होगा, लेकिन यहाँ पे स्थानीय भी लिखा है तो स्थानीय भी लिखना आपको है। एक्स बराबर वन पर एफ एक्स ना तो स्थानीय उच्चतम है और ना ही स्थानीय निम्नतम है, ठीक है। ये उदाहरण तीस भी हो गया, इसको नोट करो, जल्दी नोट कर लो इसको। आप लोग उदाहरण इकतीस देखिए, यहाँ पर बताया गया है F x equal three plus mod x, आगे लिखा है एक्स बिलोंग्स टू आर द्वारा प्रदत्त फलन एफ का स्थानीय निम्नतम मान ज्ञात कीजिए। तो कौन से प्रकार का ये उदाहरण इकतीस है, मोड आपको दिख रहा है तो दूसरे प्रकार का ये उदाहरण है। तो यहाँ पे लिख देते हैं प्रकार दो। अब दूसरे प्रकार में आपको पता है अवकलन तो होता नहीं है, तो इसका हल आप लोग देखो, यहाँ पर हम लिख देते हैं उदाहरण इकतीस का हल। सबसे पहले आपको लिख लेना है दिया गया फलन, ये तो आप लोगों को हर उदाहरण में लिखना है। तो एफ एक्स बराबर क्या है, थ्री प्लस मोड एक्स। तो मापांक वाले प्रश्न हम हल करवा चुके हैं प्रश्न सिक्स पॉइंट फाइव में। तो कैसे हल करते थे आपको पता है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको यही लिखना है कि mod x greater than equal zero होता है, ठीक है। वैसे भी आपको पता है मोड हमेशा धनात्मक मान देता है, जीरो या जीरो से बड़ा।
इतना लिखने के बाद ये शर्त है, फिर आपको क्या करना है, प्रश्न पूरा पूरा बनाना है। सबसे पहले आपको देखना है मोड एक्स प्रश्न में, ये मिल गया सेम टू सेम। अब आपको ये तीन दिख रहा है प्लस का, तो आपको दोनों पक्षों में तीन जोड़ लेना है। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं प्लस का थ्री ऐसे करके, ठीक है। चाहो तो यहाँ पे जीरो है तो जीरो प्लस थ्री कर लो। अब आपको दिख रहा है थ्री प्लस मोड एक्स किसके बराबर है, एफ एक्स के, तो यहाँ पे एफ एक्स लिख देना है। पूरा पूरा प्रश्न ही बनाना होता है दूसरे प्रकार में। अब ग्रेटर देन इक्वल यहाँ पे क्या है, थ्री, तो इसका मतलब तो आपको पता है कि एफ एक्स का मान तीन या तीन से बड़ा, मतलब तीन होगा या चार होगा या पाँच होगा या छः होगा, डॉट डॉट ऐसे प्लस इनफाइनाइट तक। तो यहाँ पर सबसे छोटी संख्या आपको दिख रही है तीन, तो सबसे छोटी संख्या दिख रही है तीन, तो यही निम्नतम मान है और यही पूछा गया है स्थानीय निम्नतम मान। तो यहाँ पर उच्चतम मान परिभाषित नहीं है, तो यहाँ पर पूछा भी नहीं गया है, केवल और केवल स्थानीय निम्नतम मान पूछा गया। तो सबसे छोटी आंसर शीट क्या दिख रही है आपको, तीन, तो यही आपको लिख देना है स्थानीय निम्नतम मान बराबर तीन, ठीक है। ये तो हल हो गया है क्योंकि यहाँ पर अवकलन हुआ नहीं, तो इसीलिए इसका हल जो है छोटा है। इसको आप लोग नोट कर लो, उदाहरण इकतीस हो गया, इसको हम रफ कर देते हैं। अब उदाहरण बत्तीस आप लोग देखो, यहाँ पे हम नंबर चेंज कर देते हैं, इकतीस है ना, लिख देते हैं, ठीक है। अब तैंतीस पढ़ लो, यहाँ पे लिखा है एफ एक्स बराबर टू एक्स क्यूब माइनस का सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस का सिक्स एक्स प्लस का फाइव द्वारा प्रदत्त फलन एफ के स्थानीय, हिंदी देख लो, स्थानीय उच्चतम स्थानीय निम्नतम के सभी बिंदु ज्ञात कीजिए। यहाँ पर बिंदु मतलब एक्स के मान ज्ञात करना है स्थानीय निम्नतम के लिए और स्थानीय उच्चतम के लिए, ठीक है। तो ये उदाहरण तैंतीस जो है कौन से प्रकार का है, पहले प्रकार का है, दो बार अवकलन करना है यहाँ पर। तो सबसे पहले आपको लिखना है दिया गया फलन, फलन ही पूरी प्रश्नावली में आपको लिखना है। एफ एक्स बराबर टू एक्स क्यूब माइनस का सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस का सिक्स एक्स प्लस का फाइव, अवकलन करो दो बार, तो एफ डैश एक्स बराबर छः एक्स स्क्वायर बारह एक्स प्लस का छः, ठीक है। एक्स का वन लिखेंगे नहीं, और चाहो तो वन ऐसे करके लिख लो, अचर पद का जीरो। तो आपको ऐसे ही डायरेक्ट इतना ही लिखना है। चलो फिर अवकलन करो एफ डबल डैश एक्स, तो यहाँ पे घात आगे बारह हो जाएगा और एक घात कम करेंगे एक्स घात एक, यहाँ पे बारह एक्स का वन होगा और छः का जीरो होगा। तो केवल आप, आप लोग इतना लिखो, ठीक है। दो बार अवकलन हो गया, अब आपको एक्स के मान निकालना है, उसके लिए एक लाइन लिखना पड़ेगी एफ एक्स के। अब हिंदी देखो, उदाहरण बत्तीस में क्या है, स्थानीय उच्चतम स्थानीय निम्नतम, जो हिंदी लिखी हो वही आपको हिंदी लिखना है यहाँ पर भी। तो एफ एक्स के स्थानीय उच्चतम या स्थानीय निम्नतम मान के लिए। इसका यही मतलब है कि एफ डैश एक्स बराबर क्या करना है आपको, जीरो करना है। यहाँ से एक्स का मान निकलेगा। ये आंसर शीट आपको दिख रही है, रखो सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस का ट्वेल्व एक्स प्लस का सिक्स, छः कॉमन ले लो, मिल रहा है तो एक्स स्क्वायर छः दूनी बारह एक्स प्लस का वन इक्वल जीरो, छः का भाग लगा दो, यहाँ पे एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो जीरो के बटे छः कितना होगा, जीरो ही होगा। तो यहाँ से एक्स का मान निकालो, ठीक है। तो एक्स माइनस वन घात हटी रूट जीरो, तो आपको पता है रूट जीरो का मान जीरो ही होता है, तो एक्स बराबर वन, तो एक्स बराबर वन हमें पता चला एक्स का मान एक पता चला, ठीक है। और एक्स बराबर वन पर हमें द्वितीय कोटि के जो अवकलन की आंसर शीट है उसमें चेक करेंगे। अगर जीरो से छोटी आंसर शीट आई है तो स्थानीय उच्चतम होगा, जीरो से ग्रेटर आंसर शीट आई है तो स्थानीय निम्नतम होगा। तो एक्स बराबर वन पर आपको लिख लेना है। इसको हम रफ कर देते हैं, आप लोग क्या करो नोट करते रहा करो, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखना चाहते हैं एक्स बराबर वन पर, आप लोग भी लिखो एफ डबल डैश रखो जहाँ जहाँ एक्स है रखो, तो बारह इंटू एक माइनस का बारह कितना मिला, बारह माइनस का बारह बराबर जीरो। तो यहाँ पर हमें जीरो मिल गया। तो यहाँ पर ना ही स्थानीय उच्चतम होगा ना ही स्थानीय निम्नतम होगा, क्योंकि बराबर जीरो जब आ जाता है तो आपको फार्मूले हम लिखा चुके हैं प्रकरण सिक्स पॉइंट फाइव का जो बेसिक पढ़ाया था। तो जीरो पर कुछ नहीं होता है तो आपको लिख देना है एक्स बराबर वन पर एफ एक्स ना तो स्थानीय उच्चतम होगा, ऐसे लिखो, ना तो स्थानीय उच्चतम और ना ही स्थानीय निम्नतम होगा या निम्नतम है, ठीक है। ये कंप्लीट हो गया। और यहाँ पर बिंदु पूछे गए थे, तो बिंदु यहाँ पर एक्स बराबर वन पर ना ही स्थानीय उच्चतम है और ना ही स्थानीय निम्नतम है, ठीक है। आप लोग इसे नोट कर लो, ये कंप्लीट हो गया उदाहरण तैंतीस। उदाहरण चौंतीस जो है हल करवाएंगे, इसको हम रफ कर देते हैं। यहाँ पर हम नंबर चेंज कर देते हैं, तैंतीस हो गया ना, अब चौंतीस देखो यहाँ पर क्या लिखा है, ऐसी दो धन संख्याएं ज्ञात कीजिए जिनका योग पंद्रह है और जिनके वर्गों का योग न्यूनतम है। तो वर्गों का योग यहाँ पे न्यूनतम बताना है, ठीक है। और जे हिंदी वाला प्रश्न है तो हमने बताया था दो धन संख्याएं मानेंगे तो उसके बाद में मान भी ज्ञात करना होता है, ठीक है। तो न्यूनतम पहले बताना है, वर्गों का योग न्यूनतम बताना है, उसके बाद संख्याएं बता देनी है जो चर में यहाँ पे मान लेंगे, क्योंकि योगफल पंद्रह है, ठीक है। तो इसका हल देखो, सबसे पहले हम मानेंगे, माना दो धन संख्याएं, माना दो धन संख्याएं x और y हैं, ये आप लोग मान लो पहले। इस प्रकार के प्रश्न जो है हम प्रश्न 6.5 में लगवा चुके हैं, तो यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। योगफल कितना बताया है, 15 बताया, समीकरण एक डालो। इसके बाद बताया है जिनके वर्गों का योग, वर्गों का योग न्यूनतम बताना है, तो हम P मान लेते हैं यहाँ पे, P बराबर वर्गों का योग, वर्गों का योग कहता है वर्ग करके आपको जोड़ना है और जो योग होगा वो आपको क्या बताना है, न्यूनतम बताना है, ठीक है। चलो अब अवकलन करना है, या तो x के सापेक्ष करना है या y के सापेक्ष। तो यहाँ पे क्या कर रहे हैं, यहाँ पे दो चर हैं, अभी अवकलन नहीं कर पाओगे तो x में चेंज कर लो, तो y का मान समीकरण एक से रख लो, तो p बराबर एक्स स्क्वायर प्लस पंद्रह माइनस एक्स, यहाँ से y का मान निकाला, यहाँ पे रख लिया, ठीक है। यहाँ पे बताना पड़ेगा कि y का मान कहाँ से निकाला और कहाँ से रखा है, समीकरण एक से, ठीक है। अब अवकलन करो दो बार, तो d p upon d x equal to x plus, इसमें घात आगे एक घात कम करेंगे, लेकिन इसका दोबारा करेंगे तो जीरो माइनस का वन, ठीक है। तो दो ले लो कॉमन, तो एक्स यहाँ से कितना मिलेगा, प्लस माइनस माइनस, अंदर इंटू कर दो, ठीक है। ऐसे करके थोड़ा हल कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, उसके बाद अवकलन कर लेंगे। चलो अब अवकलन करो, ये थोड़ा सा हमने हल कर लिया। ये आंसर शीट है d p upon d x की है। अब दोबारा अवकलन करेंगे d two B d two P upon d x square, तो टू ऐसे रखो, एक्स का वन और अचर पद का जीरो, तो क्या निकलेगा, चार निकलेगा। तो आंसर शीट आपको पता चल गई d p upon d x की और d two P upon d x square की। अब एक्स का मान निकालेंगे कहाँ से, जो प्रथम कोटि के अवकलन की जो आंसर शीट है वहाँ से एक्स का मान निकालेंगे। तो एक लाइन लिखना पड़ेगी आपको, तो लिखो यहाँ पे पी के उच्च उच्चतम या न्यूनतम मान के लिए, तो हिंदी देख लेते हैं, वही लिखना है, न्यूनतम लिखा है तो न्यूनतम का अपोजिट आप लोग बताइए क्या होगा। जैसे उच्चिष्ट का अपोजिट निम्निष्ट होता है, तो न्यूनतम का अधिकतम, तो आपको यहाँ पे लिख लेना है पी के अधिकतम या न्यूनतम मान के लिए, यहाँ से x का मान निकलेगा। तो क्या करना पड़ेगा, d p upon d x बराबर जीरो करना पड़ेगा, ठीक है। अब इसके आगे देखो, इसको हम रफ कर देते हैं थोड़ा सा। अब आपको x का मान निकालना है। चलो d p upon d x की आंसर शीट देखो कहाँ पे है, ये है, रखो वहाँ पे। तो two into two x minus का फिफ्टीन इक्वल जीरो, ठीक है। अब आपको दो का भाग लगा देना है यहाँ पे, जीरो के बटे दो, तो जीरो ही डायरेक्ट लिख लो। तो यहाँ से x का मान निकालो, तो x बराबर पंद्रह बटे दो मिलेगा। चेक करो पंद्रह बटे दो पर, और आपको पता है कि जब चेक करेंगे तो न्यूनतम ही आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा x बराबर पंद्रह बटे दो पर। कहाँ पे चेक होगा? जो आंसर शीट द्वितीय कोटि के अवकलन की है वहीं पे चेक करना है। तो d two p upon d x square में चेक करना है। तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा d two p upon d x square. यहाँ पे एक्स है नहीं है तो नहीं रखेंगे, लेकिन आंसर शीट चेक करो, जीरो से बड़ी आई है, जीरो से बड़ी आई है तो आपको पता है क्या होगा, न्यूनतम होगा जीरो से बड़ी, ठीक है। तो x बराबर पंद्रह बटे दो पर p क्या होगा, न्यूनतम। यहाँ पे लिख लेना, लिख लेना है न्यूनतम है, ये तो लग गया, लेकिन अभी आपको संख्याएं भी ज्ञात करना है। हमने आपको बताया था कि पहले हम न्यूनतम दिखा देंगे वर्गों का योग, उसके बाद संख्याएं भी ज्ञात करेंगे। तो समीकरण एक में x बराबर पंद्रह बटे दो रख दो तो y का मान ज्ञात हो जाएगा। तो समीकरण एक से, तो x प्लस वाई बराबर क्या था, पंद्रह था। x का मान रख लो पंद्रह बटे दो प्लस का y बराबर पंद्रह, तो y बराबर पंद्रह माइनस पंद्रह बटे दो। तो यहाँ से लघुत्तम ले लो, तो तीस माइनस का पंद्रह बटे दो, तो y का मान क्या मिला यहाँ पे, पंद्रह बटे दो। इसके आगे हल कर रहे हैं तो यहाँ पे हम रफ कर देते हैं, ठीक है। तो x y बराबर कितना निकलेगा, पंद्रह बटे दो। अतः लिख दो, अतः दो धन संख्याएं, दो धन संख्याएं पंद्रह बटे दो और पंद्रह बटे दो, ठीक है, हैं। ये तो कंप्लीट हो गया, इसे नोट कर लो, ठीक है। दो उदाहरण और यहाँ पे बच गए हैं, वो भी करवा देंगे इस क्लास में, जितने आपको दिख रहे हैं लिखे हुए सारे सारे करवा देंगे यहाँ पर। इसको हम रफ कर देते हैं, ठीक है। अब उदाहरण जो है पैंतीस, देखो चौंतीस तो हो ही गया है, यहाँ पे नंबर हम चेंज कर देते हैं। अब देखो उदाहरण पैंतीस, यहाँ पे बोला है बिंदु जीरो कामा सी से परवलय बाई बराबर एक्स स्क्वायर की न्यूनतम दूरी। तो यहाँ पे न्यूनतम, जैसे अभी आपने ये उदाहरण चौंतीस हल किया था, यहाँ पे न्यूनतम है, ऐसे यहाँ पे दूरी न्यूनतम बताना है। और बताया है सी का मान जो है वन अपॉइंट टू या वन अपॉइंट टू से ग्रेटर है, फाइव या फाइव से लेस है, ठीक है। तो न्यूनतम दूरी यहाँ पर बताना है। तो बिंदु एक दिया गया है, दूसरा आपको परवलय पर ले लेना है। तो मान लेते हैं बिंदु, माना परवलय, परवलय क्या है, y बराबर एक्स स्क्वायर पर बिंदु, तो हमें पता है हमने जैसे बिंदु एक्स का वाई होता है तो भुज हमने क्या ले लिया यहाँ पर, एक्स ले लिया, और कोटि यहाँ से निकाल लो वाई का मान, तो एक्स स्क्वायर, तो बिंदु ये मिल गया हमें, तो एक्स कामा एक्स स्क्वायर, ठीक है, परवलय पर एक बिंदु मिल गया हमें, एक्स में ही आपको मानना है, ठीक है, और एक बिंदु यहाँ पे दे दिया गया है। अब दूरी वाला फार्मूला तो लगेगा यहाँ पे, ठीक है। तो देखो यहाँ पे ये पहला बिंदु आपको मिल गया है और दूसरा बिंदु जीरो कामा सी, ठीक है। दूरी का फार्मूला लगा के दो बार अवकलन करना है यहाँ पे। ये पहले प्रकार का है उदाहरण जो है पैंतीस, पहले प्रकार का दो बार अवकलन करना है, तो एक आपको समीकरण तो चाहिए चाहिए अवकलन करने के लिए, तो दूरी का फार्मूला लगा लो, क्या होता है X one minus X two का whole square Y one minus Y two का होल स्क्वायर। ये फार्मूला आपको याद करना पड़ेगा, याद तो होगा टेंथ में आपने पढ़ा होगा कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, ठीक है, निर्देशांक ज्यामिति, तो वहाँ पर ये फार्मूला आप लोगों ने याद किया था, तो यहाँ पे ज़रूरत पड़ गई तो याद कर लेना, ठीक है। ये एक्स वन है, ये वाई वन है, और ये क्या है एक्स टू वाई टू है, ठीक है। रखो मान, एक्स वन का मान एक्स है, एक्स टू का मान जीरो, ठीक है, वाई वन का मान क्या है एक्स स्क्वायर, वाई टू का मान सी है, सी, ठीक है। डी बराबर क्या आएगा यहाँ पे एक्स स्क्वायर, यहाँ पे एक्स स्क्वायर माइनस सी का होल स्क्वायर। तो उच्चिष्ट और निम्निष्ट में हमने क्या बताया था, अगर रूट मिल जाए तो अवकलन बाद में करते हैं, पहले दोनों पक्षों का वर्ग कर लेते हैं, ये बात हमने आपको बताई थी। अगर ऐसे अवकलन करोगे रूट में तो बहुत टफ पड़ेगा ना, तो इसीलिए जब भी आपको उच्चिष्ट निम्निष्ट में रूट दिख जाए तो वर्ग करने के बाद अवकलन करो, ठीक है। तो आपको क्या करना है, पहले दोनों पक्षों का वर्ग करना है, उसके बाद दो बार अवकलन करना है। तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा आपको दोनों पक्षों का, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर तो क्या मिलेगा यहाँ पे डी स्क्वायर बराबर, इधर रूट हट जाएगा ना, ठीक है। अब यहाँ पे डी स्क्वायर दिख रहा है तो डी स्क्वायर के स्थान पर क्या ले लो वाई, ये सिंबल आपको दिख रहा है ऐसे करके, तो इसकी हिंदी बता देते हैं। इसका मतलब ये है कि डी स्क्वायर के स्थान पर वाई रखने पर, ठीक है, डी स्क्वायर ना चलो वाई लेके चलो, तो वाई बराबर क्या होगा X square plus X square minus C का होल स्क्वायर, दो बार अवकलन होगा अब, ठीक है। अब इसके आगे देखो, इसको हम रफ कर देते हैं, इतना आप लोग नोट करो, और इसके आगे जो है हल करवा रहा है। अवकलन करेंगे दो बार, तो पहला देखो D Y upon D X बराबर, पहले पद का अवकलन क्या होगा टू एक्स होगा, दूसरे पद का अवकलन दो आगे एक घात कम कर लेंगे, एक घात बचेगी, लेकिन घात के अंदर वाले का दोबारा अवकलन करेंगे। अगर आपको अवकलन नहीं समझ में आता है तो पार्ट पाँच सांतत्य तथा अवकलनीयता, अवकलन हम पढ़ा चुके हैं प्रश्न 5.2 से लेके प्रश्न 5.7 तक, videos पड़े हुए हैं प्लेलिस्ट में, जाकर उनको तैयार करो, अवकलन आपको समझ में आ जाएगा। तो पहले पद का एक्स स्क्वायर है, टू एक्स हो गया, दूसरे पद में ऐसे ही घात आगे घात कम करेंगे लेकिन इसका दोबारा करेंगे एक्स स्क्वायर माइनस सी का, तो एक्स स्क्वायर का क्या हुआ, टू एक्स हुआ, और अचर पद का क्या हुआ, जीरो हुआ, ठीक है। अब यहाँ पर कॉमन ले लो, एक्स कॉमन मिल जाएगा, तो यहाँ पे दो, यहाँ पे चार, ठीक है, एक्स स्क्वायर माइनस का सी, चाहो तो दो कॉमन और ले सकते हो, ठीक है। तो यहाँ से कितना मिलेगा, वन प्लस का यहाँ पे टू मिल जाएगा, तो एक्स स्क्वायर माइनस का सी। ये आंसर शीट आई है d y upon d x की आई है, एक बार अवकलन हुआ, एक बार और करो अवकलन, d two y upon d x square, यहाँ पर फर्स्ट और सेकंड लग जाएगा, ये फर्स्ट और ये सेकंड, दो तो ऐसे लिखो, फर्स्ट को ऐसे रखेंगे, सेकंड का अवकलन वन का जीरो, इसमें दो ऐसे रखो, एक्स स्क्वायर माइनस सी का अवकलन करेंगे, ये तो अचर है क्योंकि आपको पता है चर का अचर में इंटू होता है तो अचर आगे आ जाता है, चर का अवकलन करते हैं तो एक्स स्क्वायर का टू एक्स और सी का क्या होगा जीरो, ठीक है। और प्लस अब द्वितीय को ऐसे रखो, वन प्लस का two into x square minus c, ये द्वितीय है ना पद, ऐसे ऐसे रखो, अब एक्स का क्या होगा, वन होगा, ठीक है। ऐसे करके आपको अवकलन करना है, इसको हम रफ कर देते हैं। अब इसके आगे देखो, यहाँ पे थोड़ा सरल अगर कर लो तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ पे कितना मिलेगा, टू एक्स, ठीक है, और टू एक्स पहले से, तो कितना मिल जाएगा, चार एक्स स्क्वायर, पहला पद है। दूसरा पद देखो प्लस का वन प्लस का दो का इंटू कर लो तो टू एक्स स्क्वायर माइनस का टू सी, ठीक है। थोड़ा सा और हल कर लो यहाँ पे, चार एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स स्क्वायर, छः एक्स स्क्वायर प्लस का वन माइनस का टू सी, ठीक है। तो हमें आंसर शीट तो पता चल गई द्वितीय कोटि के अवकलन के। अब एक्स के मान निकालने के लिए हिंदी लिखना पड़ेगी आपको, तो यहाँ पे लिखो वाई के उच्चिष्ट या निम्निष्ट मान के लिए, तो प्रश्न में हिंदी देख लेते हैं क्या है, वही आपको लिख लेना है। तो न्यूनतम है तो न्यूनतम का अपोजिट अधिकतम, तो यहाँ पे वाई के अधिकतम या न्यूनतम मान के लिए ये आपको लिखना है, अधिकतम या न्यूनतम मान के लिए। चलो जीरो कर लो, d y upon d x बराबर क्या कर लो, जीरो कर लो। यहाँ से एक्स का मान निकालो तो d y upon d x की आंसर डी आई तो है, तो टू एक्स। अब देखो यहाँ पे वन प्लस का क्या है, टू एक्स स्क्वायर माइनस का सी बराबर जीरो। यहाँ से एक्स का मान निकालो अब, ठीक है। इसको हम रफ कर देते हैं।
अब देखो करना क्या है, यहाँ पे दो का भाग लगा दो पहले और यहाँ पे थोड़ा सा सरल कर लो। तो चाहो तो ऐसे रखो, वन प्लस का टू एक्स स्क्वायर माइनस का टू सी बराबर जीरो। तो एक्स का मान यहाँ से मिलेगा जीरो, यहाँ से कितना मिलेगा टू सी माइनस का वन अपॉइंट टू, ठीक है, इतना मिलेगा। एक्स स्क्वायर है, अलग अलग आपको निकालना है, तो एक्स बराबर जीरो तो एक्स स्क्वायर बराबर इतना मिलेगा। तो एक्स बराबर जीरो और यहाँ से घात हटाओ तो प्लस माइनस आएगा ना, two c minus one upon two. तो एक्स के कितने मान मिले हैं इसको हम रफ कर देते हैं, फिर आपको बता रहा है। तो एक्स बराबर एक तो जीरो मिला, एक माइनस का मिला two c minus one upon two, एक हमें प्लस का मिला two c minus one upon two, ठीक है, होने वाली बात नहीं है। चलो एक्स बराबर जीरो पर चेक कर लो। डी टू, ये आंसर शीट है, d two y upon d x square की है। चलो चेक करवा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, चेक कर लो। रखो टू और एक्स के स्थान पे जीरो रख लो, सिक्स इंटू जीरो का स्क्वायर प्लस वन माइनस का टू सी, ठीक है। तो यहाँ पर कितना मिलेगा, इसे हम रफ कर देते हैं। अब आगे देखो, ठीक है, चलो चेक करवा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं, हर एक मान पर चेक कर लो। तो यहाँ पे जीरो आएगा, यहाँ पे वन माइनस का टू सी, तो हमें कितना मिला टू इंटू वन माइनस का टू सी। अगर सी का मान हम वन अपॉइंट टू यहाँ पे रख लें तो जीरो आएगा वन अपॉइंट टू से, तो ना ही क्या होगा उच्चतम होगा ना ही निम्नतम होगा, ठीक है। तो इस पे तो कुछ पता ही नहीं चल रहा होगा क्या, जीरो। अगर चाहो तो वन अपॉइंट टू से ग्रेटर रख लो, टू थ्री फोर ऐसे रख लो, फोर रख लो तो निगेटिव आएगा, तो यहाँ से पता ही नहीं चलेगा। अगर सी का मान वन अपॉइंट टू रख दें यहाँ पे तो वन में से बन गया जीरो मिलेगा, तो ना ही उच्चतम होगा ना ही निम्नतम होगा। तो इसे कट्टा लगा लो, एक्स बराबर जीरो पर कुछ पता ही नहीं चल रहा होगा क्या। अगर वन अपॉइंट टू रख रहे हो सी का मान इस शर्त से तो जीरो आएगा, जीरो पर ना ही उच्चतम होगा ना ही निम्नतम होगा, ठीक है। अगर चाहो ज़्यादा रख लो तो ज़्यादा पर क्या आएगी आंसर शीट, जैसे चार रखी है आपने तो निगेटिव की आएगी, और निगेटिव पे हमें पता है क्या मिलेगा, लेस देन, लेस देन पर क्या होगा उच्चतम होगा, चाहिए हमें न्यूनतम, प्लस की आंसर शीट चाहिए, तो इसीलिए कट्टा लगा लो, ठीक है। एक्स बराबर minus two c minus one upon two, इस पर चेक कर लो। चलो इस पर भी चेक करवा देते हैं, d two y upon d x square, तो यहीं पर रख लो two six into x square है, तो एक्स स्क्वायर आपको पता है, चाहे प्लस रखो चाहे माइनस रखो तो यही आएगा। ऊपर वाला देख लो टू सी माइनस का two, two c minus one upon two, यही रख लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और ये इसलिए देख रहे हैं क्योंकि d two y upon d x square के आंसर शीट रफ कर चुके हैं, तो इसलिए यहाँ से देख लो। प्लस का क्या होगा वन माइनस का टू सी, ठीक है।
अब काट लो, ये काट लो, ठीक है। तो दो और तीन का इंटू कर लो यहाँ पे, तो थ्री और टू सी माइनस का वन, यहाँ पे minus two C minus one कर लो, ऐसे कर लो, क्योंकि घटाना तो है ही। तीन में से दो चला गया, कहने का मतलब है थ्री एक्स माइनस का एक्स हो गया, ठीक है। इसको हम रफ कर देते हैं, पूरा सॉल्व करवा देते हैं। तो यहाँ पे क्या मिलेगा, टू और थ्री में से वन चला गया तो टू मिलेगा, मतलब चार मिल जाएगा, टू सी माइनस का वन, ठीक है। तो यहाँ पर टू सी माइनस का वन, सी का मान अगर हम रख रहे हैं वन अपॉन टू तो जीरो मिलेगा, और वन अपॉन टू से ज़्यादा रख रहे हैं, वन रखो तो वन अपॉन टू से ज़्यादा। यहाँ पर कहने का मतलब है यहाँ पर मिसप्रिंट होगी, वन अपॉन टू से ग्रेटर ले लो, ठीक है, और फाइव या फाइव से लेस ले लो, तो कंडीशन थोड़ी रॉन्ग होगी, तो यहाँ पर केवल और केवल ग्रेटर होगा। जैसे यहाँ पर भी आपको चेक करवाया था एक्स बराबर जीरो पर चेक करवाया था, अगर वन अपॉन टू से ज़्यादा ले लो यहाँ पे तो निगेटिव आंसर शीट आएगी, तो निगेटिव पे आपको पता उच्चतम होगा, हमें चाहिए आंसर शीट धनात्मक, तो इसीलिए एक्स बराबर जीरो पर कट्टा लगा लिया और एक्स बराबर हम प्लस माइनस दोनों पर यहाँ पे रख लेंगे, ठीक है। दोनों यहाँ पर यूज कर रहे हैं, चाहे प्लस रखो चाहे माइनस रखो, तो आपको पता है कि सी का मान जो है यहाँ पे बता दिया गया वन अपॉइंट टू से ग्रेटर और फाइव या फाइव से लेस, ठीक है। रखो धनात्मक ही उत्तर आएगा D two y upon D x square का। तो हमें पता चल गया कि अगर धनात्मक आएगा उच्चतम होगा, तो एक्स बराबर आप लिख लो plus minus two C minus का वन अपॉन टू, इतने पर, इतने पर वाई क्या होगा, न्यूनतम होगा, तो यहाँ पे न्यूनतम है लिख दो, ठीक है। क्या लिख दो, न्यूनतम है। इसको हम रफ कर देते हैं। प्रश्न में जो हमने माना था वो क्या था, न्यूनतम दूरी डी, ठीक है। तो यहाँ पर वाई बताया, अब डी के लिए आपको बताना है एक लाइन और आपको लिखना है एक्स बराबर plus minus two C minus one upon two, इतने पर क्या होगा, डी जो होगा न्यूनतम हो, होगा, क्योंकि प्रश्न में डी था ना, डी दूरी लेके चले, ये तो अपना उल्लू सीधा कर लिया था दोनों पक्षों का वर्ग करके, दोनों पक्षों का वर्ग करके वाई मान लिया था, लेकिन प्रश्न में डी लेके चले ना, डी के लिए आपको बताना है, ठीक है। डी हो गया। अब इसके बाद आपको ये भी बताना है न्यूनतम दूरी ज्ञात कीजिए। तो न्यूनतम दूरी कैसे ज्ञात होगी, जो आपने डी बराबर जो निकाला था ना अवकलन करने से पहले, उसमें ही रखना है। तो चूंकि यहाँ पे लिख दो डी बराबर क्या था, x square plus x square minus C का होल स्क्वायर, इसमें आपको रखना है अवकलन से पहले, यही तो लिखा था। तो यहीं पर आपको एक्स स्क्वायर का मान निकालना है तो न्यूनतम, मतलब एक्स स्क्वायर का मान रखना है तो न्यूनतम दूरी ज्ञात हो जाएगी। तो डी बराबर एक्स स्क्वायर का मान, तो प्लस माइनस है रखोगे प्लस ही आएगा, तो टू सी माइनस इतना यहाँ पर भी लग, रख लो, two C minus one upon two minus का सी होल स्क्वायर कर लो, ठीक है। तो two C minus one upon two यहाँ पे कितना मिलेगा, two C minus one minus का टू सी, एलसीएम ले लिया, ठीक है, होल स्क्वायर। तो यहाँ पे क्या मिलेगा, two C minus one upon two, इसे ऐसे लिखो, प्लस यहाँ पे देखो टू सी से two C cancel, one upon four मिल जाएगा। थोड़ा और हल करो, इसे हम रफ कर देते हैं, इसके आगे देखो करना क्या है। तो डी बराबर एलसीएम ले लो, कितना मिलेगा फोर, ठीक है, टू का इंटू करना है तो फोर सी माइनस का टू, ठीक है, प्लस का वन। तो डी बराबर, तो यहाँ पर कितना रहेगा, four C minus one upon four. तो डी बराबर, तो चार को बाहर निकालो तो four C minus one root में रहेगा अपान टू, ठीक है, इकाई लिख लो, दूरी का मात्रा इकाई, तो फोर सी माइनस का वन अपान टू, ये तो कंप्लीट हो गया उदाहरण पैंतीस। अब उदाहरण छत्तीस जो है हल करवाएँगे, इसको हम रफ कर देते हैं, आप लोग इतना नोट कर लो। यहाँ पर हम उदाहरण छत्तीस लिख देते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो क्या लिखा, मान लीजिए बिंदु ए और बी पर क्रमशः ए पी और बी क्यू दो ऊर्ध्वाधर स्तंभ है, तो ए पी और बी क्यू, चलो भाई ये क्या है, ए पी कर लो यहाँ पे, ठीक है, दो ऊर्ध्वाधर स्तंभ है, एक स्तंभ ए पी हमने ले लिया और दूसरा स्तंभ क्या ले लिया हमने, आगे लिखा है बी क्यू। चलो दूसरा स्तंभ क्या ले लिया, बी क्यू, यहाँ पे बी ले लो, यहाँ पे ले लो बी और यहाँ पे क्यू ले लो, ठीक है। ये हमने दूसरा स्तंभ क्यों बड़ा लिया है आपको समझ में आएगा, क्योंकि आगे लिखा ए पी बराबर सोलह है और बी क्यू बराबर बाईस है, सोलह से बड़ी क्या है, बाईस है, तो इसलिए बी क्यू स्तंभ बड़ा होगा, ए पी छोटा होगा, तो सोलह यहाँ पे लिख दो, सोलह मीटर, ये ए पी पता चल गया, और बी क्यू यहाँ पे क्या दिया है, बाईस मीटर, ये बी क्यू पता चल गया दूसरे स्तंभ की लंबाई। आगे लिखा ए बी बराबर बीस मीटर है, तो ए बी बराबर क्या है, बीस मीटर है। आगे देखो, आगे लिखा है ए बी पर एक ऐसा बिंदु आर ज्ञात कीजिए, ए बी पर एक ऐसा बिंदु आर ज्ञात कीजिए, आगे लिखा है ताकि R P square plus R Q square न्यूनतम हो, तो आर पी स्क्वायर, तो आर से पी मिला लो आर पी स्क्वायर हो गया, और प्लस का आर से क्यू मिला लो तो आर क्यू स्क्वायर हो गया। तो ये न्यूनतम, निम्नतम हमें बताना है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपको दिख रहा है, ये नब्बे है, ये भी नब्बे है, तो हमें मान तो ज्ञात करना है पी आर का स्क्वायर और आर क्यू का स्क्वायर। मान तो निकालो तभी आप बता सकते हो न्यूनतम। तो समकोण त्रिभुज यहाँ पे ले लेंगे, समकोण त्रिभुज पी ए आर, यहाँ पे लिख लो पी ए आर में पाइथागोरस प्रमेय लगाने पर, पाइथागोरस प्रमेय लगाने पर, तो यहाँ पर क्या लिखोगे, नब्बे के सामने कर्ण, तो पी आर का स्क्वायर, फिर लंब क्या है ए आर का स्क्वायर और प्लस ए पी का स्क्वायर। तो पी आर का स्क्वायर निकालो, तो ए आर क्या है यहाँ पे पता ही नहीं है, एक्स ले लो, एक्स मान लो, तो x square plus A P सोलह का स्क्वायर ऐसे रखो, ठीक है। पी आर का स्क्वायर पता चल गया हमें। अब इसके बाद आपको ये वाला ले लेना है समकोण त्रिभुज, तो इसका आधार पता कर लो, तो टोटल बीस है, इतना क्या हो जाएगा, ज़्यादा में से कम को माइनस करो तो बीस माइनस एक्स मिल जाएगा यहाँ से यहाँ तक। तो यहाँ पर भी समकोण त्रिभुज लगा लो पाइथागोरस प्रमेय, तो समकोण त्रिभुज क्यू बी आर, यहाँ पे लिखो क्यू बी आर में पाइथागोरस प्रमेय लगाने पर, लगा लो पाइथागोरस प्रमेय, तो आर क्यू का स्क्वायर बराबर आर बी का स्क्वायर प्लस का बी क्यू का स्क्वायर। तो आर बी क्या है, बीस माइनस एक्स का होल स्क्वायर और प्लस बी क्यू कितना है, बाईस का स्क्वायर। तो दोनों मान पता चल गए। अब आराम से आप न्यूनतम बता सकते हो, अवकलन तो करना ही पड़ेगा। तो मान लेते हैं, माना वाई बराबर मान लो इसे R P square plus R Q square, ठीक है। आर पी स्क्वायर का मान रखो और आर क्यू स्क्वायर का मान रखो। तो आर पी देख लो यहाँ पे एक्स स्क्वायर प्लस का सोलह का स्क्वायर प्लस आर क्यू का देख लो बीस माइनस एक्स का स्क्वायर और प्लस का बाईस का स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पर हमें बिंदु ज्ञात करना है आर पर एक ऐसा बिंदु जिसके लिए ये जो सिस्टम है न्यूनतम होगा। तो एक्स का मान भी ज्ञात करना है, आर पर जो बिंदु लिया है ना एक्स, वही बताना है। चलो अवकलन करो दो बार, तो यहाँ पर हम अवकलन करेंगे, y का अवकलन d y upon d x बराबर, इसका अवकलन करो एक्स स्क्वायर का टू एक्स, सोलह का जीरो हो जाएगा, ठीक है, अचर पद का। यहाँ पे देखो दो आगे एक घात कम करेंगे तो एक मिलेगी ना, और घात के अंदर का बीस माइनस एक्स से दोबारा करो तो जीरो बीस का हो जाएगा, एक्स का वन हो जाएगा, बाईस का क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है। थोड़ा सही से लिखो तो टू कॉमन ले लो यहाँ पे एक्स और प्लस माइनस माइनस, ठीक है, दो तो चला ही गया, माइनस का बीस प्लस का ए एक्स, थोड़ा और सरल कर लो तो टू एक्स माइनस का बीस, ठीक है, एक्स प्लस एक्स, अब दो और कॉमन ले लो चार, तो एक्स माइनस का दस, ठीक है। दोबारा अवकलन करो d two y upon d x square, करो अवकलन तो d two y upon d x square, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, अवकलन करेंगे, चार ऐसे रखेंगे, एक्स का वन दस का जीरो, तो क्या मिला, चार मिला। अब आपको एक्स का मान निकालना है, इसको हम रफ कर देते हैं, ठीक है। एक्स का मान कहाँ से निकलेगा, जो प्रथम कोटि के अवकलन की जो आंसर शीट है वहाँ से निकलेगा, तो आपको लिखना पड़ेगा वाई के, अब हिंदी देख लो निम्नतम लिखा है तो इसका अपोजिट क्या होता, उच्चतम, तो यहाँ पर वाई के उच्चतम या निम्नतम मान के लिए ऐसे करके आपको लिखना है, निम्नतम मान के लिए, ठीक है। एक्स का मान निकालने के लिए d y upon d x बराबर जीरो करना पड़ेगा। प्रथम कोटि के अवकलन की जो आंसर शीट होती है जीरो कर लो, चार रखो और एक्स माइनस का दस रखो बराबर जीरो, तो एक्स माइनस का दस बराबर जीरो, जीरो के बटे चार आएगा, तो डायरेक्ट लिख लो जीरो, ठीक है। तो एक्स बराबर कितना मिला, दस, एक्स बराबर दस पर हमें चेक करना है द्वितीय कोटि के अवकलन की जो आंसर शीट होती है धनात्मक ही निकलना चाहिए, तभी निम्नतम आएगा। चलो इसको हम रफ कर देते हैं, इसके आगे देखो करना क्या है, एक्स बराबर दस पर, ठीक है, अब रखो d two y upon d x square, यहाँ पर रखो तो एक्स तो है नहीं यहाँ पे, यहाँ पर कहीं एक्स दिख रहा नहीं दिख रहा, तो अगर एक्स होता तो रखते, नहीं है तो नहीं रखेंगे। अब आंसर शीट देखो जीरो से बड़ी आई है, अब जीरो से बड़ी है तो आपको पता है ये जो P R P square plus R Q square है ये क्या होगा, जीरो से बड़ी आंसर शीट है, द्वितीय कोटि के अवकलन की जो आंसर शीट है जीरो से बड़ी, तो ये R P square plus R Q square न्यूनतम होगा। तो आपको लिख देना है यहाँ पे एक्स बराबर दस पर वाई न्यूनतम है, यही लिख लो आप लोग, ठीक है, न्यूनतम है, और यही यहाँ पर हमसे मांगा गया था। इसे हम रफ कर देते हैं, फिर आपको समझा रहा है, ठीक है। यहाँ पर हमसे क्या कहा गया था, आर पर एक ऐसा बिंदु लिखा है, एक ऐसा बिंदु आर ज्ञात कीजिए। आर का मतलब है एक्स का मान हमें बताना है जो R P square plus R Q square न्यूनतम हो। तो हमने बाई के बराबर इसे मान लिया था, तो इसीलिए यहाँ पर बाई आपको बताना है न्यूनतम है एक्स बराबर दस पर। ये कंप्लीट हो गया उदाहरण छत्तीस, ठीक है। तो उदाहरण इकतीस, बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस। तो इस क्लास में प्रश्न सिक्स पॉइंट फाइव के उदाहरण हमने छत्तीस तक जो है कंप्लीट करवा दिए हैं। अब अगली क्लास में इसके आगे के उदाहरण जो हैं हल करवाएंगे। अगर ये मेरी क्लास अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना है। अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल भी सब्सक्राइब कर लेना है और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर प्रेस करना है, क्योंकि उसमें आपका ही फायदा है। जब भी हम वीडियो को अपलोड करेंगे तो यूट्यूब द्वारा नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। ठीक है, मिलते हैं अगली क्लास में। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। धन्यवाद।